हेलो मैं डियर स्टुड़न्स आज हम सब्सिजरी सब्जेक्ट ड्रोइंग एंड कलरिंग सीखने जा रहे हैं सेवन स्टांडर में पहला पिक्चर आपको यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है उसमें आपको सिर्फ कलर करना है आपके पास ऐसा पिक्चर ड्रो ना हो तो आप ऐसा ड्रोइंग बुक में या तो कागश पे ड्रो कर लीजिए सबसे पहले हम वोटर कलर लेंगे और इस तरह कि आप एक डीज लीजिए पिछी लीजिए पहले हम यहाँ पे ब्लू कलर निकालेंगे इसमें थोड़ा पान एड करेंगे ब्लू को लाइट करने के लिए वाइट का यूजिए करेंगे तो लाइट ब्लू हो जाएगा लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ ब्लू कलर ही करेंगे इस तरह से पिछी को रखेंगे और धीरे धीरे हाथों से इस तरह से हम लेके जाएंगे त्यान रखना है कि कलर बाहर ना निकले देखिए स्टुडन्स इस तरह से मैंने एक कलर फिल कर लिया और हम अब दुसरा कलर लेंगे दुसरा कलर लेने से पहले हम इस पिछी को वोस कर देंगे और अच्छे से कपड़े से लूच साफ कर देंगे उसके बाद ही हम दुसरा न्यू कलर लेंगे यहाँ पे साइड में जो एक्जामपल दिया है उसमें ब्लेक वाइट कलर लिया है लेकिन आप अपने हिसाब से मन पसंद भी कलर ले सकते हैं तो हम यहाँ पे यलो कलर लेंगे द्यान रखेगा कि कलर यूज करते समय दूसरा कलर उसमें मिक्स ना हो जाएए इसलिए थोड़ा सा भी दूसरा कलर मिक्स हो जाएगा तो उसका कलर का इफेक्ट चैंज हो जाएगा देखें यहाँ पे हम दूसरा कलर यूज करते हैं तो दीरे दीरे इस तरह से हम अपनी पीछी चलाएंगे और यूज कालर खरेंगे तरह अब हम दुसरा कलर लेंगे दुसरा कलर लेने से पहले हम पीछी को अच्छी तरश से वोस कर लेंगे और रुमाल से साफ भी कर लेंगे पूरे पिच्चर में इस तरश से कलर फिल करने के बाद उसमें ब्लेक कलर की आउटलाइन करेंगे डियर स्टुडन्स आप अपने ड्रोएंग पेपर पे इस तरश से पिच्चर ड्रो कीजिए और कलर कीजिए